हेलो एव्रिवन वेल्कम बैक टो वर यूट्यूब चैनल आज आज आपके लिए बहुत ही बड़िया रेक्रूट्मेंट नुटिफिकेशन लेकर आज जो की आउट कर दिया गया है इंटेलिजेंट ब्यूरो के तरफ से जो की आल इंडिया के इंडिडिड इसके लिए लिज एक 90,000 तक रहने वाली है बहुत ही बड़िया ऑपरचुनिटी है जो की आल इंडिया के लिए आउट कर दिया गया है कैसे अप्लाइ करना है लिजिबिलिडी क्रिटेरिया कह रहेगा आपको इसके अंदर कैसे अप्लाइ होगा कहां से लिंक आपको मिलेगा मैं आपको इस सबसे पहले मिलता रहेगा शमार रहते हैं आप उसके लिए लिजिबल होता है अपलाई कर पाऊगे और इसे के साथ आप चाहते हैं हर तरह के रिकुर्टमेंट जो की कई बरी होता है निस सो जाते है उसी के साथ आपको apply करना है लिंक और complete procedure भी बताया जाता है वहाँ पे तो आप वहाँ से सारे job update ले सकते हैं तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ recruitment notification के उपर लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो जल्दी से कर लिजेगा अगर job के इसके इलावा किसी government job के लिए आप eligible है apply करना चाहते हैं यहाँ फिर आप तयारी कर रहे हैं तो आपको study material इस video की description box में मिल जाएगा कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ recruitment notification की तरफ वहाँ बताता हूँ complete process सबसे पहले यह notification जो release किया गया है intelligence bureau की तरफ से आउट किया गया ministry of home affair government of india की तरफ से इसके अंदर male and female दोनों ही eligible है apply कर सकते है mode of application जो रहेगा इसके लिए offline रहेगा offline आपको इसके लिए apply करना होगा और जो job location रहती है intelligence bureau के लिए वो all india रहती है salary आपकी as per norms रहेगी notification जो है release हुआ जो कि 21 august 2021 को हुआ था और इसके अंदर आपको 60 days के अंदर मतलब आपको 60 दिन के अंदर अंदर इसके लिए apply करना होगा अगर हम बात करें तो आप 21 October तक इसके लिए अराम से apply कर सकते हैं आपके बहुत time है plenty of time है तो आप अराम से apply करिएगा उसके बार next अगर हम बात करें कि इसके लिए यह कुक की 11 vacancies आउट करी गई है next multitasking staff की 24 vacancies आउट करी गई है deputy director की दो पोस्ट आउट करी गई है उसके बाद deputy central टेंजेंस officer की 10 पोस्ट आउट करी गई है assistant security officer technical की 12 है research assistant की दो पोस्ट आउट करी गई है senior foreign language advisor की एक पोस्ट आउट करी गई है senior research officer की दो पोस्ट आउट करी गई है accounts officer की तीन पोस्ट आउट करी गई है accountant की 24 पोस्ट जो है वो आउट करी गई है junior intelligence officer की 13 पोस्ट है caretaker की 5 पोस्ट है library attendant की एक पोस्ट है जूनियर इंटेलिजन्स ऑफिसर की मेजर ट्रांसपोर्ट की 21 पोस्ट आउट करी गई हैं, इसके बाद फीमेल स्टाफ नर्स की एक पोस्ट है, सिक्योरिटी असिस्टेंट मोटर ट्रांसपोर्ट की 20 पोस्ट टोटल आउट करी गई हैं, यह नोटिफेकेशन आपको मिल जा पर नॉम्स रहेगा, तो इसके बाद अगर मैं बात करूँ कि इसके लिए किसी तरह की आपको एप्लिकेशन फी जो है वो पे नहीं करनी है, कभी भी आपको इंटेलिजन्स पर नहीं कहता है, अगर इस जॉब को दिलवाने के लिए या किसी तरह से आप से कोई पैसा मांग जाता है, तो आप डिनाय कर दीजिएगा, क्योंकि ये बिल्कुल सरसर फेक होगा, क्योंकि कहीं पर भी मैंचन नहीं है, कि आपको कोई अप्लिकेशन फी कहीं पर समिट करनी होगी, एज लिमित टैस्ट पर रूल रहती है, इसके लिए जैसे मैंने बताया, विदिन 60 देज के अपर सेंट करने होगे, इसके लिए जो अप्लाय करने के लिए अलग-अलग वेकैंसी के लिए अलग-अलग जो है, क्रिटेरिया है, जैसे कि 10th, 12th graduation candidate, जो relevant discipline में जिन्होंने की हुई है, वो इसके लिए eligible हैं, अप्लाय कर सकते हैं, और ये जो वेकैंसी आउट करी गई ह हैं, ये already working experience candidates के लिए होती हैं, जो की already किसी भी century or state government में job कर रहे हैं, तो उनके लिए eligibility criteria अगर हो met करते हैं, तो वो उनके लिए apply कर सकते हैं, selection process as per rule जो है वो रहेगा, apply करने के लिए intelligence bureau के recruitment application form और notification period दोनों एक ही है, यहाँ पे आप click करेंगे, यहाँ से आप download करके check कर सकते ह हैं, तो यह notification है, जो की out करा गया है, intelligence bureau की तरह से, आपको apply कर लेना है, simply जैसे मैंने step आपको बताए हैं, link आपको सारे ही description में मैंने दे दिये हैं, वहाँ से आप check करके इन के लिए apply कर सकते हैं, बहुत लिए पोस्ट हैं, तो एक बरी पूरा notification go through कर लीजिएगा, यह सारे already working candidates के लिए recruitment होती है, हमेशा की तरह, अगर आपको कोई doubt हो, तो जरूर कमेंट करके पूछे का हम आपको reply जरूर देंगे, तो यह notification आज ही out किया गया है, तो मैं आपके लिए आज ही लेकर आया हूँ, तो ऐसी तरह से आप चाहते हैं, हर एक notification आपको मिलता रहे, तो उसके के लिए आपने simply क्या करना है, हमारी website को subscribe कर लेना है, उसे आपको सारे ही update time से मिलते रहेंगे, तो यह था आज का notification मिलूगा, मैं आपको नए notification के साथ, नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद.